Hi friends, welcome back to my channel sizzling plate with Fakhri. तो फ्रेंड्स, आज मैं बना बनाने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार सा यम्मी cheese loaded pizza, जो बहुत ही यम्मी होता है, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। मुझे तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पसंद है। आई होप आप लोगों को भी पसंद होगा। तो आज मैं फटाफट बनाने वाली हूँ ये पिज़्ज़ा और बहुत ही आसानी के साथ में, और आप ये restaurant jaisa pizza े का जो मज़ा है ना वो घर में ले सकते हैं, बहुत आराम से खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मज़ा आने वाला है आपको ये बना के खाने में। तो ये जो इसके साथ थोड़े चिप्स भी ले सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स, बहुत जल्दी बनता है, यम्मी वाला। मैंने ये veg pizza बनाया है और बहुत ही यम्मी टेस्टी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं फटाफट आपको बता देती हूँ ये डिलीशियस सा पिज़्ज़ा बनाने कैसा है। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटो केचप। चाय वाले जो चम्मच होते हैं उसके चार चार चम्मच के हिसाब से मैंने डाला है। और मैंने यहाँ पे मायोनीज़ डाला है, चीज़ स्प्रेड लिया है, एक चम्मच डालूँगी। ये तीनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसका एक अच्छे से सॉस बन के तैयार हो जाएगी। इसमें मैं डालेंगे शिमला मिर्ची बारीक कटी हुई थोड़ी सी, टमाटर बारीक कटा हुआ, गोभी, क्योंकि मैं veg pizza बना रही हूँ तो सारे मैंने ये जो वेजेस लिए हैं दो तीन, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालेंगे बहुत टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा। गोभी ली है बहुत ज़रा सी और प्याज लिया है बारीक कटा हुआ। गोभी मैंने थोड़ी सी और डाली थी ऊपर से अभी। और आधा चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्ची ली है। ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप चाहें तो इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं या बिना पनीर के ही बना। मैंने इसमें पनीर भी डाला है, पनीर के क्यूब्स लिए हैं। और ये देखिए मैंने इसमें ये दो चम्मच ये चीज़ भी डाला है, जिससे ये और अच्छा बढ़िया से टेस्ट होने वाला है इसका। ये रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, पिज़्ज़े की हमारी रोटी लेंगे और उसके ऊपर ही मैंने टमाटो केचप लगाया है। अब इसके ऊपर हम ये जो हमने ये बैटर बनाया है ना, वो सब इसके ऊपर लगा देंगे अच्छे से। ये देखिए बढ़िया सा हमारे ये पनीर को भी ऐसे रख दिया है और सारे अच्छे तैयार हो चुका है। अब हमें इसको ऊपर से चीज़ डाल देंगे ताकि इसका बहुत अच्छे से ये चीज़ी वाला हमारा ये पिज़्ज़ा बन के तैयार हो जाए। थोड़ी सी ऊपर से मैंने ये गोल शिमला मिर्च भी रखी है, आप चाहें तो कैसे भी काट के डाल सकते हैं, इसको डेकोरेशन कर सकते हैं। तो बढ़िया से हमारा ऊपर से शिमला मिर्ची हो गई। तवे को हम थोड़ा सा पहले गर्म कर लेंगे। ये देखिए तवा जो है वो हमारा गर्म हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसको आराम से इसमें रख देंगे और ढक देंगे बिल्कुल पंद्रह मिनट के लिए। हाँ फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट में तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने ये तैयार कर ली है इसकी सॉस, चीज़ सॉस। ये देखिए बड़ी बढ़िया सी मज़ेदार सी है। मैं किसी दिन आराम से आपको आपको बताऊंगी आराम से कि इसकी चीज़ सॉस बनाते कैसे हैं। बहुत ही जल्दी बनती है फ्रेंड्स, लेकिन मैं आपको इसकी वीडियो प्रॉपर स्टार्टिंग से एंड तक किसी और दिन बताऊंगी। तो ये चीज़ सॉस आप किसी भी समय यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये पिज़्ज़ा जो है बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। कितना बढ़िया ऊपर से चीज़ जो है हमारी मेल्ट हो चुकी है। पूरे पंद्रह से बीस मिनट मैंने इसको ढक के रखा था।
अब हम इसके ऊपर डालेंगे हमारा चीज़। जो मैंने चीज़ वाली क्रीम बनाई है ना, इसको डालना है। तो ये देखिए बढ़िया सा हमारी चीज़ भी इसके ऊपर चली गई। क्या पिज़्ज़ा बन के फ्रेंड्स हमारा ये रेडी हुआ है। एक बार अगर आप खा लेंगे ना तो कभी भी पिज़्ज़े का टेस्ट है ना आप भूल नहीं सकते। बहुत ही लाजवाब सा हमारा पिज़्ज़ा बन के तैयार हो चुका है। ऊपर से मैंने इसमें थोड़ा सा ये ऑर्गेनो भी डाल दिया है। बहुत ही बढ़िया सा देखिए इसको देख, देखने में बहुत अच्छा दिख रहा है। बहुत ही बढ़िया सा फ्रेंड्स हमारा ये restaurant style creamy cheesy loaded pizza बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही मज़ेदार सा यम्मी सा आप लोग ज़रूर अपने घर में बनाकर खाना आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो फ्रेंड्स मेरे वीडियोस को देखते रहिए मेरे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और घर में ये पिज़्ज़ा ज़रूर बनाए खाइए। और अभी जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी तो ये जो चीज़ मैंने बनाई है इसकी वीडियो डालूँगी तो आप ज़रूर देखिएगा और घर में बड़ी आसानी के साथ में आप ये cheese loaded pizza बनाए खाइएगा। तो बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।